Hello my YT family, welcome to Lucky Lovey mom vlog. Friends कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब कुशल मंगल होंगे, सब बहुत खुश होंगे फ्रेंड्स। और मैं लेके आ गई हूँ cleaning vlog, Dusting cleaning सब कुछ पूरा सफाई का ही ब्लॉग है ये मेरा। अचानक से मेरे सुबह मतलब माइंड में आ गया, मतलब मैंने ना कुछ निकाल रही थी ऊपर से तो उसमें से ना धूल सी झड़ी। मैंने कहा हाय राम, इतनी सारी मतलब डस्ट हो गई है। तो ये मैंने फ्रेंड्स साफ़ किया था, सर्दियों से पहले साफ़ किया था मैंने। हाँ मैंने मतलब ये अलमीरा वगैरह जो है सर्दी से पहले साफ़ की थी। सर्दियों में ज़रूरत ही नहीं पड़ती साफ़ करने की, क्योंकि मतलब डस्ट होती ही नहीं है। वैसे नॉर्मली हम लोग घर का यहाँ वहाँ साफ़ कर देते हैं, लेकिन ऊपर मतलब देखिए इस तरीके से निकालना सामान को फिर रखना, उसमें ना बहुत मेहनत लगती है, बहुत टाइम लगता है। और ये कर्टन्स निकालती हूँ ना, ये मेरे ऊपर हमेशा गिरते हैं। ये जो ऊपर प्लास्टिक के रखे हुए हैं ना, ये हमेशा ही गिरते हैं। ये मैंने ना उस उसके लिए लिए थे, ये क्या बोलते हैं, ये बर्तन वर्तन साफ़ करके रखती थी ना पहले, तो अभी तो मैंने दूसरा वाला स्टैंड ले लिया है बर्तन का। तो पहले इसी में रखती थी, तो रखे हुए यूज़ हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ों में यूज़ हो जाते हैं, इसलिए मैंने रखे हुए हैं। और नीचे रख नहीं सकती, कहीं जगह ही नहीं है, इसलिए ऊपर ही सेफ़ हैं। और ऊपर और रखूँगी क्या, ऐसे सामान रख सकते हैं जो हमें कभी कभी निकालना हो। तो मैंने झाड़ू लगा दिया था। ये मोटी वाली पॉलीथीन मैंने ना पूरी अलमीरा में बिछा रखी है, इससे बहुत फ़ायदा होता है। जैसे कभी आपने एकदम से डीप सफाई नहीं भी करनी है तो ऊपर से कपड़ा लगा दो, मतलब पोछा सा लगा दो तो ठीक हो जाता है। लेकिन इसको ऐसे ये पूरी अलमीरा को मेरी सफाई करने में सबसे ज़्यादा मेरी हालत ख़राब होती है और सबसे ज़्यादा टाइम लगता है। और अब तो छिपकली इतनी आ गई है कि बस छिपकली, मच्छर, चींटी, गर्मियों में तो इस चीज़ का बड़ा बुरा हाल रहता है। और ये अच्छे तरीके से मैंने साफ़ कर दिया, इसका कपड़ा भी झाड़ दिया। अभी मैंने कुछ दिन पहले ही वॉश किया था, तो ये मैंने अभी नहीं वॉश कर रही हूँ। इसके अंदर बच्चों के टेडी बियर रखे हुए हैं इस बॉक्स के अंदर बहुत सारे टेडी बियर्स हैं बचपन से लेके अब तक जो उन्होंने ख़रीदे हैं। सबसे लास्ट उन्होंने ख़रीदा था, बड़े बड़े ख़रीदे थे, वो भी ना खेलने के लिए नहीं खरीदे थे खरीदे थे फ्रेंड्स, एक दूसरे को मारने के लिए। मतलब लक्की लवी ने ऐसे करते हैं, मतलब बड़े बच्चे हैं ना, फिर भी अभी भी उनको टेडी बियर दे दो ना तो वो एक दूसरे को मारते ही हैं। और मुझे शौक है बच्चों की चीज़ों को ना संभाल के रखने का। अभी तक बच्चों के जो बैग हैं, जो फर्स्ट जो नर्सरी क्लास में गए थे ना, वो मैंने लक्की लवी के अब तक संभाल के रखे हुए हैं। जब उनको देखते हैं ना, उनको विश्वास ही नहीं होता कि <laughs> हम हम ऐसा लिखते थे। और एक टेडी बियर मैंने निकाल के रखा हुआ है फ्रेंड्स। और यहाँ पे अलमीरा के ऊपर का जगह साफ़ कर दूँगी। जो सामान की ज़रूरत नहीं होती है, जो यूज़ नहीं होता है, उसको मैं इस तरीके से ऊपर लगा देती हूँ। सूटकेस ये खाली है, कहीं और जगह नहीं है। और ये और जो भी सामान है जो मतलब कम यूज़ होता है ना, वो मैं ऐसे ही ऊपर रख देती हूँ। और उसके बाद थोड़ा सा झाड़ू इतना गंदा निकला था ना, ये पूरी अलमीरा मैंने साफ़ की थी फ्रेंड्स। और अब मैं साफ़ कर दूँगी ड्रेसिंग टेबल के बगल में जो मैंने ये क्या बोल रही हूँ, पाउडर है, परफ्यूम्स हैं और थोड़ी बहुत मेडिसिन जो कि बच्चों को आसानी से मिल जाती हैं, वो मैं बाहर रखती हूँ। बाकी वैसा सामान है जो कि ज़रूरत का नहीं है, वो अंदर साइड में रख देती हूँ अलमीरा में। तो ये मैंने साफ़ कर दिया, अच्छे से झाड़ पोंछ दिया। और ये ना दरवाजे के पास है तो डस्ट बहुत जल्दी आती है। अब गर्मी में तो दरवाजे खोलने पड़ेंगे ना, तो अब तो Dusting का डेली का ही काम रहेगा, डेली का। तो अब तो गर्मियों में तो काम एक तरीके से ना बढ़ी बढ़ ही जाता है Dusting. और आंधी आएगी अभी तो, आंधी इतनी आती है ना बहुत ज़्यादा, सब जगह का ही बुरा हाल होता है फ्रेंड्स हाँ, उसमें गर्मियों में तो।
और यहाँ पर मैं कर रही थी फ्रिज के ऊपर की क्लीनिंग और यहाँ पे मेरे गाने चल रहे थे, तो थोड़ी देर उसके साथ भी इंजॉय, मैं सॉन्ग तो मैं मॉर्निंग में लगा लेती हूँ फ्रेंड्स, उसके साथ ही मेरा काम होता है।
तो फ्रेंड्स ये लॉबी में फ्रिज है, ये भी मैंने साफ़ कर दिया। और अब मैं फिर ड्राइंग रूम में आ गई हूँ। ये विंडो के पास जो है ये मैं हमेशा बंद ही रखती हूँ, क्योंकि अगर ये एक बार अगर आप खोल लोगे तो ये बंद नहीं होगी और बंद कर लिया तो ये खुलती नहीं है। गवर्नमेंट गवर्नमेंट क्वार्टर्स का ना यही हाल होता है, शीशे टूटने का डर रहता है, आ, उसको होल्ड करने के कुछ मतलब प्रॉब्लम्स तो होती हैं। अभी ये आ, क्या कर रहे हैं तो इसी वजह से ना बंद ही रखने पड़ते हैं। और ऊपर का घर है, बाहर से जाके भी नहीं ऐसा है कि बंद कर देंगे शीशे, नीचे वाले में तो चलो शीशे खोल लेते हैं, बाहर से आप बंद कराओ। ऊपर वाले में थोड़ी ये दिक्कत है कि आपको बंद करने के लिए बाहर से भी सीढ़ी वगैरह लगानी पड़ती है, तो इसीलिए मैं बंद ही रखती हूँ। तो पुराने क्वार्टर्स हैं फ्रेंड्स, दिक्कत तो देखो सब जगह होती है। हम लोग आर्मी क्वार्टर्स में भी रहते थे तो प्रॉब्लम्स तो वहाँ पे भी बहुत होती थी। तो यहाँ पे मैं ये शोकेस को साफ़ कर लूँगी, मतलब आर्मी क्वार्टर्स का बीच में मैंने इसलिए नाम ले दिया क्योंकि जब मैं ऐसे गवर्नमेंट क्वार्टर्स का नाम लेती हूँ ना तो मेरे दिमाग में ना जब हम लोग पापा के साथ में आर्मी आर्मी के क्वार्टर्स में रहते थे तो वो सेम कंडीशन हो जाती है। कुछ प्रॉब्लम्स वहाँ थी, कुछ यहाँ, तो वो गवर्नमेंट क्वार्टर्स में तो कुछ चलता ही है कि हर चीज़ आपको पूरी फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं होती है कि आप जैसा चाहो वैसे घर के अंदर कर लो। तो क्वार्टर्स तो क्वार्टर्स होते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे मैं Dusting कर लूँगी शोकेस की, मैंने बनवाया था। यहाँ पे कुछ फ्लावर्स रखे हुए हैं, कुछ टॉयज़ और ये पिक्चर्स वगैरह सब मैंने जैसे आपको बता चुकी हूँ, मुझे शौक़ है बनवाने का, लगाने का। और मैं पहले सोची थी कि बेडशीट नहीं चेंज करूँ तो फिर, लेकिन काम नहीं चलने वाला क्योंकि बहुत गंदी हो गई थी सारी डस्ट, पूरी Dusting से बेडशीट ये मैंने अभी चेंज की थी। सोफ़े वगैरह मैं साफ़ कर दूँगी। और फ्रेंड्स है ना, ये ना ब्लॉग मेरा काफ़ी बड़ा हो रहा था तो मैंने टू पार्ट्स में ये क्लीनिंग का ब्लॉग कर दिया है। इस वाले ब्लॉग में आप Dusting देखिए, दस Dusting की है मैंने। और आ, आगे की ब्लॉग में फ्रेंड्स मेरे साथ हादसा हो गया था, आप देखना इसके बाद जो पार्ट आएगा, बस फर्स्ट टाइम हुआ मेरे साथ ऐसा। उसमें मैंने पो, पोछा वगैरह लगाया है। और यहाँ पर ये फ़ैन साफ़ कर दिया था, वो भी मैंने छोटा सा क्लिप मैंने रिकॉर्ड कर लिया क्योंकि इतनी थकावट थकावट हो गई थी कि एकदम से बस लग रहा था कि कैमरे को फटाफट से ऑफ़ कर दूं, जल्दी से काम करके ना। जब काम बहुत ज़्यादा होता है और जब हमारा वीडियो बन रहा होता है ना, फिर मन में चलता है कि फटाफट से जल्दी जल्दी कर लूँ, है ना। तो अब हैबिट तो हो गई है, लेकिन फिर भी कभी फ़ोन गिरता है, कभी ट्राइपॉड गिरता है, तो ये चीज़ें तो नॉर्मल होती रहती हैं। और ये सोफ़े का भी कवर भी मैंने अभी थोड़े दिन पहले धोए थे और ये वाले मुझे अच्छे लगते हैं इसलिए मैं यही बिछाती हूँ। एक मेरे पास मेहरून कलर के हैं, वो मैं कभी-कभी निकालती हूँ। और ये सोफ़े की थोड़ी दिक्कत ये है कि ना कवर इस पर टिकता नहीं है फ्रेंड्स, बार बार नीचे खिसक आता खिसक जाता है। और ये सोफ़े मुझे चलाने पड़ेंगे आगे जाके, तो मैं थोड़े दूसरे लूँगी, बट ये कि ज़्यादा चीज़ें मैं चेंज नहीं कर सकती ना, बहुत कुछ चेंज कर लिया मैंने, बहुत ज़्यादा खर्चा हो गया फ्रेंड्स। देखिए हर चीज़ पैसे से आती है और दिक्कत तो होती है पूरा आ, मतलब हर चीज़ को मैनेज करना, सब करना, परेशानी तो होती है। शौक़ तो देखो बहुत है, मुझे किसी चीज़ का शौक़ नहीं है, सिर्फ मुझे घर को, घर ऑर्गेनाइज़ करने का शौक़ है, डेली घर के लिए सामान लेने का शौक़ है। इतना मुझे ना कपड़े का भी शौक़ नहीं है अपने का, आपको सच्ची बताऊँ। और यहाँ पे ना इस बेड के ऊपर हमने जो गद्दा है वो नहीं लिया है, क्योंकि कमर की दिक्कत कभी-कभी हो जाती है ना, तो हम लोग इस पर सो जाते हैं। मेरे को ही होती है सबसे ज़्यादा कमर की दिक्कत, तो जो बेड के गद्दे आते हैं ना उस पर मेरा मतलब बिल्कुल भी मेरे को आराम नहीं मिलता, तो मैं ऐसे ही इस वाले बेड पे आके लेट जाती हूँ। तो इसके लिए जो मैंने दो तीन गद्दे हैं ना इसलिए ले रखे हैं ताकि कोई घर पे आ जाए ना तो अपना नीचे बिछा लो और मतलब रेस्ट कर लो। और एसी वाले रूम में जो एक गद्दा है वो एसी वाले रूम में गर्मियों में नीचे डल जाता है, क्योंकि हम लोग फिर चारों एसी वाले रूम में ही सोते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए फिर आपसे मिलूँगी पार्ट टू में, तो बने रहिएगा, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं थी ये वाली। Thank you so much. और उस वाले ब्लॉग में थोड़ी सी मेरे साथ दिक्कत हो गई थी, तो आप लोग देखिएगा। Thank you so much, take care, bye.